को नाव वी वील डिसकशे भाउट बाय ट्टीनोलाजी अप्लिकेशन एं एग्री कल्चर तो एग्री कल्चर में बाई टीकझनलाजी का क्या रोल हो सकता है इसके बाते में यूजसे करते हैं जैसे आकि मुझ जानते हैं कि फूट प्रोडक्टन को Lonka Chief करने के लिए तीन आप्सन हो सकते हैं, त्री आप्सन और प्रजेंट, फर्स्ट है एग्रोकेमकल बेस्ट अग्रिकल्चर, तो एग्रोकेमकल बेस्ट अग्रिकल्चर का मतलब जो फटिलाइजर हैं, पेस्टिसाइड हैं, इनका यूज़ करके हम प्रोडक्सन को इनक्रीज कर सकते हैं, इन जेन्तिकली इंजिनियर ब्रक्राब देखेश सके हैं але वह से जुडाइवे इंजिंगिर की कुछ चीह अध्युक्ते हैं उथे वेगेश्ट टोर्कर्ू देखेश्ट और ऐसे लिए यहाधि है जा। पर देखेश्ट hmm, के पोति मिश्टन का सुनमा करा करें? के बारे में बात करते हैं, तो green revolution जो था, वो उसकी वज़ा से food supply जो है, वो triple हो गई थी, tripling कर दिया गया था, लेकिन फिर भी जिस हिसाब से हमारी आबादी बढ़ रही है, human population की growth हो रही है, ये sufficient नहीं है, enough नहीं है, तो ये जो था, अब दूसरी चीज यहाँ पे जो production बढ़ा, green revolution में, वो basically improved crop varieties की वज़ा से नहीं थी, वो parsley थी, मलब थोड़ा तो crop के varieties में improvement हुआ, लेकिन basically जो बढ़ने का उसमें region था, वो था, practice and use of agrochemicals, agrochemicals यानि के fertilizer और pesticide के ज़्यादा यूज से ही उस चीज को हम लोग बढ़ा पाये थे, green revolution में ये basic चीज़ें थी, तो green revolution में crop variety का improve उतना नहीं हुआ, जितना की fertilizer और pesticide का यूज हुआ है, तो इसका result क्या हुआ कि एक तो ये जो agrochemicals है ये expensive होते हैं और हर farmer के लिए इतना ये आसान नहीं है कि वह ज़्यादा यूज कर सकें, दूसरा इसका नुकसान ये हुआ कि ये इससे क्या हुए धीरे धीरे जो land है वो उसका pH है या उसका फर्टिल्टी है वो खराब होती गई और इस तरह से वो harmful effect भी आने लगा उसका environment में और crops के event quality में भी उसका असार आने लगा, तो इसके लिए अब ये हुआ कि कुछ और इसमें चीजें ऐसी हो जेंटिकली इंजिनेर का कैसे यूज करके उनको हम बहतर बना सकते हैं ताकि हम crop के production को, crop की quality को, crop के अने features को हम लोग develop कर सके, improve कर सके तो इसके लिए नया method जो यूज किया जाता है आजकर हम लोग उसको ज plants, bacteria, fungi and animals, whose genes have been altered by manipulation, are called genetically modified organisms, तो ऐसे plant, bacteria, fungi या even animals, जिनके genes को हम लोग alter कर सकते हैं by manipulation, तो ऐसे organisms को हम लोग बोलते हैं genetically modified organisms या GMO, तो हम लोग यहाँ पे GM plant के बारे में ज्यादा डिस्स करेंगे पहले, तो GM plant का मतलब genetically modified plants, तो GM plants के थुरू हम लोग इसमें होगा क्या, कि जो desired gene है उसको हम लोग genetically engineering के थुरू, genetic engineering के थुरू add कर देते हैं, और उस desired gene की वज़ा से, जो हमारा अब crop produce होगी, वो उस desired properties के साथ होगी, तो इस तरह से हम plant को बहतर मना सकते हैं, crop को बहतर मना सकते हैं, कौन कौन सी चीज़ें इसमें ध्यान दी जाती हैं, कौन कौन से ways होते हैं, जिनमें हम लोग कर सकते हैं, या क्या चीज़ हम चाहते हैं कि plant में हम manipulate करें, modified करें, जो genetically modification के हम बात कर रहे हैं, organisms के अंदर, वो क्या होना चाहिए, खासकर के plants के अगर हम बात करें, तो GM plants में कौ कौन कौन से feature, as हम लोग expect करते हैं, या करना चाहिए, या किया जाता है, इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा हैं, तो इसमें जो first point है, आप यहां पे देख रहे हैं, कि crop को हम लोग क्या बनाएंगे, more tolerant to abiotic stress, यहां पे जो GMO के अंदर features हैं, वो क्या होंगे, more tolerance to abiotic stress, abiotic मतलब, environmental जो condition, cold है, drought है, salt है, heat है, जो environment है मारे चारत तरफ, उसको लोग abiotic stress बोलते हैं, जिसमें कोई बायर्गनिजम का रोल नहीं होता है, तो उसको, उसके against यह more tolerant हो, पहला जो हमारा first, जो हमारा modification होना चाहिए, जो हमें requirement है, वो यही है, दूसरा, reduced reliance to chemical pesticide, तो जो pesticide है fertilizer से, उनके उपर जो dependency हो, वो बहुत कम रहे है, उस बेना के बराबर रहे है, ठीक है, दूसरा, third point है, help to reduce post harvest losses, तो post harvest losses का मतलब, जो बहुत सारे plants के अंदर, grain के अलावा जो parts होते हैं, वो बहुत ज्यादा नहीं हो, एक average कम हो, ताकि जो loss है post harvest हो कम से कम हो, तो बहुत से plant है उनमें leaves वगरा ज्यादा होती है, इंग्रेंस छोटे होते हैं, और overall जो production है, वो कम होता है, तो उसमें हम लोग ऐसे changing लाएंगे, कि जो post harvest loss हो, वो कम हो, इसके लावा increased efficiency, आप mineral uses by plants, तो increased efficiency का क्या मतलब हुआ, कि soil के अंदर जितना mineral है, उसको वो efficiently use कर सके, पूरा use कर सके, ताकि और जितना यूज करें, उतना वो उसका benefit मिले, वो crop के अंदर आ जाए, वो चीज, crop के grain के अंदर आ जाए, तो इससे क्या होगा, कि proper जो है, उसका यूज हो पाएगा, तो अनावस्यक चीजें स्वाइल से नहीं ली जाएगी, तो उसमें क्या नहीं हो पाएगा, फि तब एक्स्ट्रा जो है की damage नहीं होगा, जितना जरूवत है, उतना ही absorption हो प्लांट के अंदर, और बाकी चीजें स्वाइल में पड़ी रहें, ताकि वो फिर से यूज हो सके, आगे यूज हो सके, तो इससे क्या होगा, जल्दी से जमीन के अंदर minerals खतम नहीं होगे, एक ध से main aim होता है, हमारा GM crops का, GM plants का, कि उनकी nutrition value भी बढ़िया हो, जैसे vitamin A rich rise हो, और भी जो प्लांट हो, जो चीज होती हो, वो बहतर हो, ज्यादा हो, तो इस तरह से ये सब हमारे aims हैं, objectives हैं कि हमें generally modification क्यों करना है, और उससे हमें cabin fit मिल सकता है, तो इस तरह से हम कर सकते हैं कि GM has been used to create tailor-made plants to supply alternative research to industry in the pharma, starches, fuels and pharmaceuticals, और इसके लावा, हम लोग GM plants का कहां यूज कर सकते हैं, create tailor-made plant, tailor-made का मतलब एक designed plant है, कि उसको हमने इस तरह से design किया है, कि जो हमें चीज चाहिए, industry के लिए, वो मिल सके हमें, एक alternative source की तरह, जैसे कि हमको starch ज्यादा चाहिए, तो starch मिल सके fuels चाहिए, तो fuel मिल जाए, या pharmaceuticals के लिए कोई medicine चाहिए, कोई crude medicine चाहिए हमको, तो वो चीज हमें मिल सके, कलाइड मिल सके, उनके अंदर heavy mount में, तो उसके लिए हम उसको design करते हैं, जो हम लोग GM के लिए modification करते हैं, GM के लिए design करते हैं, उसी को हम लोग बोलेंगे tailor-made plant, या BT plant के बारे में, BT toxin के बारे में, ये BT plants क्या होते हैं, BT toxin क्या होती है, और BT का मतलब हम यहां बता देंगे, बैसलस thuring genesis, एक bacteria है, उसके gene को, जो gene होता है, वो toxin produce करता है, तो उसके toxicity को हम लोग कैसे genetic engineering से use कर सकते हैं, और plants के नदर modification कर सकते हैं, इसी चीज को हम लोग आगे indices करेंगे, तो इसमें होता क्या है, कि एक bacteria BT है, यानि कि बैसलस thuringiens है, उसमें कुछ genes होते हैं, जो की toxin produce करते हैं, तो उसको अगर हम लोग plants के अंदर add कर देंगे, तो plants का जो cells हैं, वो भी कुछ toxin produce करेंगे, जो उनको insect से बचाएगा, इस तरह से plant के gene में ही हम लोग modification करक इंसेक्ट से उनको बचा सकते हैं, बिना किसी insecticide या pesticide के यूज किये हुए, इस तरह से आप सुनेंगे बहुत सारे BT plants बनाएं, BT cotton, BT corn, rice, tomato, potato यह से बनाए जा रहे हैं अचकल, हलाकि यह थोड़ा सा disputed भी रहा है, कि BT का यूज किया जाए या नहीं किया जाए,